दोस्तों, अगर आप लोग Cctv कैमरा इंस्टॉल करते हैं तो एक प्रॉब्लम आपके साथ अक्सर आती होगी। गाइस, अगर हम कस्टमर के यहाँ पे माइक लगाते हैं या कस्टमर चाहता है कि मैं बाहर कहीं से बोलूँ, टू वे टॉक करना चाहूँ तो मैं कर सकूँ, या मैं अपनी आवाज़ वहाँ पे पहुँचाना चाहूँ DVR के पास में तो पहुँचा सकूँ। नॉर्मली ऐप के अंदर ऑप्शंस अवेलेबल है कि हम अपने फ़ोन से कुछ भी बोलते हैं माइक ऑन करके तो हमारी आवाज़ वहाँ पे जाती है, लेकिन उसके लिए हमें कनेक्शन करना पड़ता है ऑडियो आउटपुट का। बेसिकली DVR में ऑडियो आउट निकलती है, एक होता है ऑडियो इन, एक होता है ऑडियो आउट। तो जो अगर हमने माइक लगाया हुआ है तो वो लगाते हैं हम ऑडियो इन के अंदर, लेकिन अगर हमें स्पीकर की आवाज़ देनी है, मतलब कस्टमर चाहता है कि भैया जो मेरी रिकॉर्डिंग हो रही है मैं चाहूँ रिकॉर्डिंग चेक करना तो मुझे आवाज़ सुनाई दे। अगर उसने H D M I T V लगाया हुआ है, एल ई डी मॉनिटर लगाया हुआ है जिसमें कि एच डी एम आई के थ्रू से कनेक्शन किया हुआ है, तो उसे कुछ भी एक्स्ट्रा करना नहीं पड़ता, वो सिंपल सा उसमें ऑडियो आ जाती है थ्रू HDMI cable, क्योंकि HDMI audio भी सपोर्ट करती है और वीडियो भी सपोर्ट करती है। लेकिन काफ़ी कस्टमर्स होते हैं जो कि वीजीए मॉनिटर लगाते हैं। गाइस, जब हम बात करें वीजीए मॉनिटर की तो उसमें कोई भी ऑडियो का ऑप्शन नहीं होता, उसमें सिंपल सा वीजीए होती है जिसमें कि हम डिस्प्ले वॉच कर सकते हैं, लेकिन अगर हमने माइक लगाया है तो हमें आवाज़ सुनाई नहीं देती। इस केस में कस्टमर बोलता है कि मुझे ऑडियो कैसे सुनाई देगी, तो वहाँ पे बात आती है कि नॉर्मली अगर टीवी होता था पहले, पहले हमारा नॉर्मल DVR आते थे जिसमें कि ऑडियो आउट और वीडियो आउट निकलती थी, तो हम एवी में ऑप्शन करके सेटिंग कर देते थे जिससे कि हमारी आवाज़ आ जाती थी। लेकिन जब से ये ऑडियो आउट वाला जो सिस्टम है बंद हुआ है, जब से सिर्फ एचडीएमआई या वीजे का ऑप्शन आया है तो ऑडियो आउट का ऑप्शन, टीवी वाला ऑप्शन बंद हो गया है। अब अगर हमने मॉनिटर कनेक्ट किया हुआ है, अब हमें ऑडियो चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक्सटर्नल ऑडियो स्पीकर लगाने पड़ते हैं। गाइस, कई बार कस्टमर कहता है मुझे बहुत ज़्यादा बजट नहीं है, तो उसमें जो वो स्पीकर लेके आता है वो कंप्यूटर वाले स्पीकर होते हैं, छोटे वाले स्पीकर, तीन चार सौ के आसपास में स्पीकर आ जाते हैं। लेकिन उसकी दिक्कत क्या है, उसमें निकलता है सिर्फ ऑक्स, मतलब ऑक्स आउटपुट निकलती है, उसमें एवी वाला पॉइंट नहीं निकलता। बेसिकली हमारा जो DVR है, अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो DVR में हमारे पास जो ऑप्शन होता है वो इस टाइप का होता है, ऑडियो इन और ऑडियो आउट। तो यहाँ पे इन आउट लिखा हुआ है, आप देख पढ़ सके तो ऑडियो इन ऑडियो आउट, नीचे वाइट वाला ऑडियो आउट है और ये रेड वाला ऑडियो इन है। तो ये आरसी पिन कनेक्शन होता है जिसमें कि हमें कनेक्शन करना पड़ता है ऑडियो इन का, और यहाँ से जो ऑडियो आउट निकलती है, अब ये तो निकल गई ऑडियो आउट हमारी एवी वाली, लेकिन जो हमारा स्पीकर है पहुँचती है, स्पीकर में हमारा जो कनेक्शन होता है वो होती है ऑक्स केबल, जो हम मोबाइल फ़ोन का ऑक्स केबल होती है उस टाइप से कनेक्शन होता है। अब ये केबल आप सोचो कि इसमें डाल सकते हैं तो ये पॉसिबल नहीं है, ये जाती ही नहीं है, और जाएगी तब भी आवाज़ इसमें से नहीं आती क्योंकि हमें अर्थिंग नहीं मिलती। तो हमें क्या करना पड़ता है इस केस में, हमें इस केस में यहाँ पे एक कनेक्टर लगाना पड़ता है। वो कनेक्टर किस टाइप का होता है आपको वो दिखा देता हूँ।
गाइस एक कनेक्टर आता है aux to AV. गाइस ये वाला कनेक्टर है, अगर मैं आपको दिखा रहा हूँ एक बार थोड़ा क्लोजली दिखाता हूँ। ये कनेक्टर है जिसमें कि एक साइड एवी निकलती है और एक साइड ऑक्स निकलती है। सो गाइस यहाँ पे हमारी ऑक्स केबल लग जाती है। अब जैसे सपोज कीजिए ये हमारी ऑक्स केबल है, वो यहाँ पे लग जाती है, ये कनेक्शन हो गया। अब अगर हम DVR की बात करें तो DVR में यहाँ पे हमारी ऑडियो आउट की जगह ये लग जाता है। सो ये हमारे इस तरीके से स्पीकर अटैच हो जाते हैं, जिसमें कि हमारे कनेक्टर लगाना पड़ा हमें aux to AV का। अब सेकंड साइड पे भी अगर आपका स्पीकर के बदले ये ऑक्स केबल है, सो इसमें जैसे मेरे पास एक पड़ा हुआ है ब्लूटूथ, मैं ब्लूटूथ यूज़ करता हूँ। सो इसमें जो ऑप्शन निकलता है वो निकलता है ऑक्स का, तो हम यहाँ पे लगा के Simple सा अपने DVR की जो वॉल्यूम है ब्लूटूथ में ले सकते हैं।
Aux mode.
साथ ही साथ जो हमारे नॉर्मल स्पीकर आते हैं सस्ते वाले तीन चार सौ रुपये के आसपास में कंप्यूटर के जो स्पीकर आते हैं ऑक्स वाले, उसके थ्रू भी हम आवाज़ को सुन सकते हैं। सो गाइस ये कनेक्टर मेनली हमें लगाना पड़ता है जो कि aux to AV connector बोलते हैं इसे। सो गाइस काफ़ी सारे डीलर्स हैं, जब मैंने इसके लिए पहली वीडियो बनाई थी तो मुझे काफ़ी लोग इंक्वायरी करते हैं कि कनेक्टर कहाँ से मिलेगा, तो इसका एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, अगर आप इस कनेक्टर को बाय करना चाहें तो वहाँ से बाय कर सकते हैं। साथ ही साथ मुझे काफ़ी लोग पूछते थे कि भैया किस टाइप से कनेक्शन होंगे, तो मैंने आपको दिखाने की कोशिश की कि आप कैसे कनेक्शन कर सकते हैं। तो मेनली आपकी जो ऑडियो आउट है वो आप अपने स्पीकर पे, ऑक्स वाले स्पीकर पे ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं और कोई भी दिक्कत नहीं आती। गाइस मेरी मेन कोशिश यही रहती है कि जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे डीलर्स हैं, जो कैमरे का काम करते हैं या फिर जो एंड यूज़र जो मेरी वीडियो वॉच करते हैं, मैं किसी तरीके से उनकी हेल्प कर सकूं, उनकी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकूं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को। सब्सक्राइब इसलिए कि फ्यूचर में जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए, और लाइक इसलिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले कि मेरी वीडियो मेरे सब्सक्राइबर को पसंद आ रही है। गाइस अगर कोई भी क्वेश्चन मन में रह गया हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में राइट करें, मैं आपका आंसर जरूर दूंगा। और थैंक यू सो मच इस वीडियो को इतना एंड तक देखने के लिए। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.